इस वीडियो में हम class eight new LongmanVistas chapter number three civics का उसके लास्ट पार्ट को देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं एग्जीक्यूटिव पावर से। सारे डिसीजन प्रेसिडेंट के नाम पर लिए जाते हैं। कैबिनेट के सारे डिसीजन प्राइम मिनिस्टर के द्वारा प्रेसिडेंट को दिए जाते हैं। गवर्नमेंट के अलग अलग डिपार्टमेंट से भी इंफॉर्मेशन प्रेसिडेंट की दिए जा सकते हैं, की दिए जा सकते हैं। प्रेसिडेंट डिफेंस फोर्सेस के सुप्रीम कमांडर होते हैं। प्रेसिडेंट फॉरेन कंट्रीज़ के एम्बेसडर्स और डिप्लोमेटिक पर्सनल को भी रिसीव करते हैं। प्रेसिडेंट के द्वारा सारे इम्पोर्टेंट अपॉइंटमेंट्स किए जाते हैं। पहला, प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट करते हैं। सेकंड, वह काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के दूसरे मिनिस्टर्स को प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस से अपॉइंट करते हैं। थर्ड, प्रेसिडेंट फॉरेन कंट्रीज़ के एम्बेसडर, डिप्लोमेटिक पर्सनल को, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के मेंबर्स को, इंडिया के कॉम्प्ट्रोलर और ऑडिटर जनरल को, इंडिया के अटॉर्नी जनरल को, स्टेट्स के गवर्नर को अपॉइंट करते हैं। अब लेजिस्लेटिव पावर्स पढ़ते हैं। प्रेसिडेंट के लेजिस्लेटिव पावर्स हैं। पहला, इलेक्शन के बाद पार्लियामेंट के फर्स्ट सेशन को प्रेसिडेंट एड्रेस करते हैं। सेकेंड, पार्लियामेंट के सेशंस को समन या क्लोज कर सकते हैं। थर्ड, लोकसभा को डिसॉल्व कर सकते हैं। अगर पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस के बीच कोई डेडलॉक यानी कि रुकावट है तो जॉइंट सिटिंग को समन कर सकते हैं। फोर्थ, पार्लियामेंट से पास हुआ बिल प्रेसिडेंट के साइन के बाद ही लॉ बनता है। फिफ्थ, जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं होता है, जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं होता है तब प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंसेस इशू कर सकते हैं जो एक लॉ की तरह होता है। अब प्रेसिडेंट की जुडिशियल पावर पढ़ेंगे। प्रेसिडेंट इंडियन टेरिटरी में कोर्ट्स के द्वारा दिए गए सेंटेंस को पार्डन कर सकते हैं अगर कोई पर्सन मर्सी यानी क्षमा की प्रार्थना करता है। प्रेसिडेंट किसी डेथ सेंटेंस को भी चेंज कर सकते हैं। अब प्रेसिडेंट की फाइनेंशियल पावर्स देखेंगे। पार्लियामेंट में बजट का प्रेजेंटेशन प्रेसिडेंट के नाम से होता है। मनी बिल्स के लिए जो लोकसभा में इंट्रोड्यूस होता है उसे भी प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन की ज़रूरत होती है। हर पाँच साल के बाद प्रेसिडेंट फाइनेंस कमीशन अपॉइंट करते हैं। अब प्रेसिडेंट के इमरजेंसी पावर्स पढ़ेंगे। प्रेसिडेंट के पास इमरजेंसी पावर्स होते हैं जो सेंटर और स्टेट में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशंस को डील करने के लिए होते हैं। इमरजेंसी तीन सिचुएशंस में हो सकती है।
पहला, नेशनल इमरजेंसी। अगर प्रेसिडेंट को लगता है कि कंट्री की सुरक्षा वॉर के द्वारा या एक्सटर्नल यानी बाहरी एग्रेशन के द्वारा या इंटरनल आर्म्ड रेबेलियन के द्वारा खतरे में है तो प्रेसिडेंट पूरे कंट्री के लिए इमरजेंसी डिक्लेयर कर सकते हैं। एग्रेशन यानी आक्रमण। सेकेंड है ब्रेकडाउन ऑफ स्टेट मशीनरी। अगर प्रेसिडेंट कन्विंस्ड होते हैं कि गवर्नमेंट कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग नहीं चल रही है तो देश में इमरजेंसी लगा सकते हैं। थर्ड, फाइनेंशियल क्राइसिस। अगर प्रेसिडेंट को लगता है कि कंट्री की फाइनेंशियल कंडीशंस खतरे में है तो फाइनेंशियल इमरजेंसी लगा सकते हैं। अगर एक स्टेट में लॉ और ऑर्डर का ब्रेकडाउन होता है तो उस स्टेट का एडमिनिस्ट्रेशन प्रेसिडेंट खुद ले सकते हैं। इसे प्रेसिडेंट का रूल कहा जाता है। इमरजेंसी पावर्स पर चेक लगा है। प्रेसिडेंट इमरजेंसी पावर्स को सिर्फ यूनियन कैबिनेट की एडवाइस पर लगा सकते हैं। अब हम वाइस प्रेसिडेंट के बारे में पढ़ेंगे। इंडिया के वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट के एब्सेंट में प्रेसिडेंट की तरह एक्ट करते हैं। प्रेसिडेंट की डेथ या टेम्पररी एब्सेंस के कारण वाइस प्रेसिडेंट ऑनरेबल पोस्ट का चार्ज ले सकते हैं। ये राज्यसभा के चेयरमैन भी हैं, चेयरमैन भी होते हैं। वाइस प्रेसिडेंट पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस के इलेक्टेड मेंबर्स के द्वारा इलेक्ट होते हैं। वाइस प्रेसिडेंट का क्वालिफिकेशन देखते हैं। वाइस प्रेसिडेंट बनने के लिए एक पर्सन को पहला कम से कम थर्टी फाइव इयर्स का होना चाहिए। सेकंड, इंडिया का एक सिटीज़न होना चाहिए। थर्ड, राज्यसभा का मेंबर बनना यानी बनने लायक होना चाहिए। वाइस प्रेसिडेंट का टेन्योर पढ़ते हैं। वाइस प्रेसिडेंट का कार्यकाल पाँच साल का होता है। वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट को अपना रेजिग्नेशन लेटर दे सकते हैं। राज्यसभा के मेजॉरिटी नंबर के द्वारा और लोकसभा के द्वारा सपोर्ट किया गया रेजोल्यूशन के द्वारा वाइस प्रेसिडेंट को हटाया जा सकता है। अब प्राइम मिनिस्टर के बारे में पढ़ेंगे। लोकसभा में मेजॉरिटी सीट्स वाली पार्टी गवर्नमेंट बनाती है। मेजॉरिटी पार्टी के लीडर को गवर्नमेंट बनाने के लिए प्रेसिडेंट द्वारा बुलाया जाता है और लीडर को प्राइम मिनिस्टर का डेजिग्नेशन दिया जाता है। प्राइम मिनिस्टर एग्जीक्यूटिव का रियल हेड होता है। प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पर एक्ट करते हैं। अब प्राइम मिनिस्टर के फंक्शन पढ़ेंगे। प्राइम मिनिस्टर बहुत सारे फंक्शन परफॉर्म करते हैं। प्राइम मिनिस्टर लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के बीच लिंक की तरह एक्ट करते हैं और लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव में अपनी ड्यूटीज़ करते हैं। प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स पढ़ेंगे। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स फॉर्म करने के लिए पार्लियामेंट के कुछ मेंबर्स को प्राइम मिनिस्टर चूज करते हैं। मिनिस्टर्स फॉर्मली प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट होते हैं। प्राइम मिनिस्टर मिनिस्टर्स के बीच पोर्टफोलियोज एलोकेट करते हैं, यानी कि प्राइम मिनिस्टर मिनिस्टर्स के बीच विभाग एलोकेट करते हैं। एलोकेट यानी आवंटित। प्राइम मिनिस्टर कैबिनेट की मीटिंग्स के हेड होते हैं और मिनिस्टर्स को सुपरवाइज करते हैं। प्राइम मिनिस्टर गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को कोऑर्डिनेट करते हैं। प्राइम पार्लियामेंट में प्राइम मिनिस्टर के रोल के पढ़ेंगे, रोल को पढ़ेंगे। लोकसभा के लीडर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के हेड होने के कारण प्राइम मिनिस्टर पार्लियामेंट के डिस्कशन के बीच में बोल सकते हैं। प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट को लोकसभा डिसॉल्व करने की एडवाइस दे सकते हैं। अब प्रेसिडेंट और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बीच की लिंक देखेंगे। प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बीच की एक लिंक की तरह एक्ट करते हैं। Prime minister council of ministers के सारे डिसीजन प्रेसिडेंट को कम्युनिकेट करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं। आप काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स पढ़ेंगे। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के फॉर्मल हेड है prime minister. Council of minister president को हेल्प करते हैं उनके फंक्शन को करने में। मिनिस्टर्स का क्वालिफिकेशन पढ़ेंगे। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में मिनिस्टर बनने के लिए पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस में से किसी एक में मेंबर होना चाहिए। सेकंड, अगर वह पार्लियामेंट के मेंबर नहीं है तो छः महीने के अंदर पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस में से एक में मेंबरशिप लेनी होती है। मिनिस्टर्स की कैटेगरीज पढ़ेंगे। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में मिनिस्टर्स की तीन कैटेगरी होती है। पहला कैबिनेट मिनिस्टर्स, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स जैसे कि डिफेंस, फाइनेंस, इंडस्ट्री एक्सेट्रा या डिफरेंट पोर्टफोलियोज के चार्ज होल्ड करते हैं। सेकेंड, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का second level ministers of state. Third, third category है डेप्यूटी मिनिस्टर्स, जो कैबिनेट मिनिस्टर्स और स्टेट के मिनिस्टर्स को असिस्ट करते हैं। अब कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी पढ़ेंगे। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स एक टीम की तरह वर्क करते हैं, इसलिए सारे मिनिस्टर्स लेजिस्लेचर के रिस्पॉन्सिबल हैं। जो भी डिसीजन काउंसिल के द्वारा लिए जाते हैं, आपने देखा होगा कि अगर काउंसिल के किसी मेंबर के अगेंस्ट लोकसभा द्वारा vote of no confidence pass होता है तो पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को रिज़ाइन करना पड़ता है, जिसे कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं। अब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का फंक्शन पढ़ेंगे। एक्चुअली काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स सारे एग्जीक्यूटिव डिसीजन लेती है, यह बजट प्रिपेयर करती है, यह लेजिस्लेचर के द्वारा पास लॉस को इफेक्ट यानी प्रभाव देती है और कंट्री के एडमिनिस्ट्रेशन को देखती है। अब प्रेसिडेंट और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बीच की रिलेशन देखेंगे। हमारे 1950 का कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 74(1 में बताया गया है कि एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होनी चाहिए जिसका हेड प्राइम मिनिस्टर हो और प्रेसिडेंट को प्राइम मिनिस्टर के फंक्शंस के बारे में बताया और प्रेसिडेंट को प्राइम मिनिस्टर काउंसिल के फंक्शंस के बारे में बताया। 1954 में कंट्रोवर्सी हुई जब प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू और president Rajendra Prasad Hindu code bill पर एक दूसरे के अगेंस्ट चले गए। फिर इशू को अटॉर्नी जनरल सेतलवाड़ को रेफर किया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की ड्यूटी को कंटेंडेड किया और प्रेसिडेंट को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एडवाइस द्वारा बाउंड नहीं किया था। हालाँकि सेतलवाड़ ने व्यू दिया कि Indian constitution British parliamentary system पर बेस्ड है, जिसमें काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स सुप्रीम था। आर्टिकल 74(1 में मिनिस्टर में मेंशन था। प्रेसिडेंट पर बाइंडिंग का कॉन्स्टिट्यूशन में क्लियरली नहीं बताया था। जून 1975 के इंटरनल इमरजेंसी के समय आर्टिकल 74(1 की लैंग्वेज ऑल्टर किया गया, यानी ऑल्टर की गई। 1976 का constitution forty second amendment act provide करता है कि प्राइम मिनिस्टर के साथ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होना चाहिए जिसका हेड प्राइम मिनिस्टर हो और प्रेसिडेंट को एडवाइस किया जाता है। बाद में जब जनता गवर्नमेंट पावर में थी, पार्लियामेंट ने आर्टिकल 74(1 में एक प्रोविजो इंसर्ट किया जो है प्रेसिडेंट को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की ज़रूरत हो सकती है एडवाइस को रिकंसिडर करने के लिए। रिकंसिडर करने के लिए करने के बाद प्रेसिडेंट को उस एडवाइस पर एक्ट करना चाहिए।
1950 के कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो कि आज है, अब प्रेसिडेंट के रूप में केवल साइफर था। फिगर हेड की परिकल्पना नहीं की गई है। नेट रिजल्ट है प्रेसिडेंट को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर द्वारा दी गई एडवाइस पर एक्ट करना चाहिए। अगर रिफ्यूज़ल होता है तो उसे कॉन्स्टिट्यूशन का वायोलेशन मानेगा, मानेंगे। अब सिविल सर्विसेज पढ़ेंगे। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के द्वारा लिए गए डिसीजन परमानेंट एग्जीक्यूटिव के थ्रू एग्जीक्यूट किए जाते हैं, जिसे सिविल सर्विसेज कहते हैं। सिविल सर्विसेज में ब्यूरोक्रेट्स होते हैं जो कंट्री के एडमिनिस्ट्रेशन को चलाते हैं। मिनिस्टर्स पॉलिटिकली पावर में आते हैं, हर इलेक्शन के बाद चेंज हो जाते हैं, पर वे शायद ही पॉलिसीज़ फ्रेम करते हैं, पर डिसीजंस के एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन सिविल सर्वेंट्स के द्वारा किया जाता है। ये ऑफिशियल आर्म्ड फोर्सेस से अलग, ये ऑफिशियल आर्म्ड फोर्सेस के अलावा वेरियस सेंट्रल लेवल पर सिविल सर्विस में ऑल इंडिया सर्विस के थ्री टाइप्स हैं। पहला है Indian administration service IAS, second Indian police service IPS, third Indian forest service IFS। अब सिलेक्शन ऑफ सिविल सर्वेंट्स पढ़ेंगे। सिविल सर्वेंट का सिलेक्शन सेंट्रल लेवल पर एक इंडिपेंडेंट बॉडी के द्वारा किया जाता है, जिसे यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन कहते हैं, यूपीएससी। कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन कंडक्ट किए जाते हैं सिविल सर्वेंट्स के सिलेक्शन के लिए। इंडिया का प्रेसिडेंट यूपीएससी के मेंबर्स और चेयरमैन प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। कुछ आईएएस ऑफिसर्स हर स्टेट में प्लेस करते हैं। एक स्टेट के बाकी सिविल सर्वेंट्स स्टेट के द्वारा सिलेक्ट किए जाते हैं। अब हायरार्की पढ़ेंगे। कंट्री में cabinet secretary highest ranking civil servant है। कैबिनेट सेक्रेटरी के अंडर सेक्रेटरीज होते हैं जो हर मिनिस्ट्री के एडमिनिस्ट्रेशन को हेड करते हैं, यानी कि हेड होते हैं। ये दूसरे सेक्रेटरीज के द्वारा असिस्ट होते हैं। अब इनका फंक्शन पढ़ेंगे। सिविल सर्वेंट्स अपने डिपार्टमेंट की day to day administrative task की केयर करते हैं, इसलिए ये उनमें से एक है जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को कैरी करते हैं। ये एडमिनिस्ट्रेशन की बैकबोन है, इसलिए सिविल सर्वेंट्स की एफिशिएंसी यानी क्षमता पर एडमिनिस्ट्रेशन की एफिशिएंसी डिपेंड करती है। यहाँ हमारा चैप्टर ख़त्म होता है।